तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज के वीडियो में आप लोगों के लिए जो शॉर्ट क्वेश्चन आपके रह गए थे इंपॉर्टेंट दोनों पेपरों से मिलेंगे। और इसमें हम फर्स्ट पेपर को कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट पेपर आपका है फोर्टीनथ टू 17th century, ठीक है, चौदह, चौदह शताब्दी से लेकर और आपका सत्रहवीं शताब्दी तक रहेगा। तो इसमें आपको यूनिट आपका फर्स्ट है वो था प्रोज में, ये प्रोज थी। यूनिट सेकंड में पोएट्री है और यूनिट थर्ड में भी पोएट्री है। जो यूनिट फोर है आपका, यूनिट फोर में आपका है ड्रामा यानी कि प्ले। तो इसमें हम दो प्ले पढ़ेंगे। एक तो है आपका क्रिस्टोफर मार्लो, ये डॉक्टर फ्यूस्टस का है। इसमें दूसरा प्ले है आपका King Lear, जो कि ड्रामा है, ट्रेजेडी है, ये है William Shakespeare का। तो ये पढ़ेंगे। और यूनिट नंबर फाइव ये भी आपकी प्ले की यानी ड्रामा की है। इसमें आपके दो प्ले हैं, जिसमें जॉन वेबस्टर का है the Duchess of Malfi, William Congreve का है the way of the world. तो वेरी most important है ये सारी चीज़ें। तो इन सभी से जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन रहे हैं, आपकी फाइव यूनिट है, तो फाइव यूनिट से कंप्लीट एक साथ में आपको हम प्रोवाइड कराएंगे शॉर्ट क्वेश्चन। और उसके बाद में अगला वीडियो आपका आएगा तो उसमें उन शॉर्ट क्वेश्चन के answer को कंप्लीट करेंगे, कवर करेंगे। और जो भी आपकी और यूनिट वाइज भी आपके सारे क्वेश्चन हमने Long भी बता दिए हैं, उनमें से जो क्वेश्चन वेरी most important होंगे एग्जाम की दृष्टि से, उन सभी का आपको answer भी one point one point two wise मिल जाएगा। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग डीपली study करना चाहते हैं, एडवांस करना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए हमारे YouTube channel के साथ साथ आपके लिए हमारी एप्लीकेशन भी आ चुकी है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और यहाँ पर भी आपको उसका लोगो शो हो जाएगा, उस लोगो को देखकर आपके लिए, और मेरा नाम है एप्लीकेशन का Hemendra singh lectures, तो इस नाम से आपको प्ले स्टोर से एप्लीकेशन मिल जाएगी, वहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और आपके एग्ज़ाम के लिए मैंने बहुत ही कम फीस रखी है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत मिनिमम फ़ीस बहुत ही कम रखी है हमने आपके लिए। तो वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, तो वहाँ आपको कुछ चीज़ें एडवांस में मिलने वाली हैं। और कुछ आपके लिए फ्री study मटेरियल हमारा एप्लीकेशन इसी में मिल जाएगा ऑप्शन, तो उसमें भी कुछ चीज़ें आपके लिए हमने जोड़ रखी हैं। तो यहाँ पर जो है ये आपका Paper-1st था, और आपके जो भी पेपर हैं सारे कंप्लीट करा देंगे हम समय रहते रहते, और जल्दी से हम निकालेंगे कि आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है, उस तरीके से आपको कोई दिक्कत ना हो। तो जो क्वेश्चन हमने आपको बताए हैं ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से हम आपके लिए इनके सबकी के सभी के answer भी दिलवाएंगे, मतलब प्रोवाइड कराएंगे। और फिर आप देखते हैं आपके क्वेश्चन जो है शॉर्ट, उनको देख लेते हैं। इसमें जो भी यूनिट इंपॉर्टेंट रहेगी वो भी बताएंगे आपके लिए। और साथ ही लीजिए आपके आगे यहाँ पर शॉर्ट क्वेश्चन, तो यहाँ पर Paper-1st है English-literature, और लिटरेचर कब तक का फर्स्ट पेपर है? 14th century to 17th century. तो यहाँ पर है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को कवर करेंगे। जो शॉर्ट क्वेश्चन हमारे इंपॉर्टेंट है उनको मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है, सेलेक्ट किया है और इन्हीं के आपको answer भी आपको बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे। तो यदि आप लोग हमारी प्ले स्टोर से अगर आप एप्लीकेशन लिंक डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं और उससे आपको बहुत अच्छी study मिलेगी और सब कुछ आपको वहाँ पे मिलेगा, जिसमें आपके लिए डाउट क्लासेस है, चैप्टर वाइज मीनिंग वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको मैंने बताऊँगा। तो क्वेश्चन पहला है आपका, write a note on Bacon's prose style. जो बेकन्स का जो प्रोज स्टाइल है उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है, शॉर्ट में बताना है। कैसे क्वेश्चन करने हैं, कितने आंस-, कितने पेजों में आपको क्वेश्चंस के answer बनाने हैं, Long कितने का होना चाहिए, शॉर्ट कितने का होना चाहिए, तो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। अभी हम करेंगे सिर्फ अपने क्वेश्चंस की बात, जो हमें शॉर्ट क्वेश्चन कवर करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है second, discuss the character of squire knight in prologue, prologue to Canterbury Tales. तो ये चैप्टर है ये आपका, और ये आपको इन्होंने पूछा है, तो ये Long ये आपका क्वेश्चन है आपका शॉर्ट में, वेरी most important क्वेश्चन है ये आपका ये। और ये जियोफ्री चौसर, जियोफ्री चौसर नाम की, नाम के राइटर हैं, इनकी पोएम है the general prologue to the Canterbury Tales, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है वो है discuss the character sketch of, uh, Perrault's to prologue to Canterbury Tales. तो ये इनकी पोएम है ये, यूनिट नंबर जो थर्ड है, सेकंड है आपका पोएट्री का, उसमें आपकी क्वेश्चन दिए हुए हैं। और अगला क्वेश्चन है write the character sketch of Arthur in Faerie Queene. तो आर्थर इन फेरी क्वीन ये भी आपकी पोएम है और इसमें आपके लिए जो है इसके बारे में बताना है कि आप इनके बारे में क्या जानते हैं और इनका करेक्टर कैसा है, ये किस रोल के लिए इसमें मतलब प्रेजेंटेशन हुआ है। Discuss the style of Paradise Lost. तो पैराडाइज लॉस्ट ये भी आपकी पोएम है जो कि जॉन मिल्टन द्वारा लिखी गई है और ये पैराडाइज लॉस्ट बुक फर्स्ट है, ये इन्होंने कई बुकें लिखी हैं, तो ये हम पढ़ेंगे यूनिट थर्ड में पोएट्री में पैराडाइज लॉस्ट बुक फर्स्ट। हालांकि इसका सिलेबस मैंने अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो में मिल जाएगा प्लेलिस्ट का भी, वहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है write a short note on character sketch of Satan in the Paradise Lost. तो पैराडाइज लॉस्ट पोएम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आप क्वेश्चन के आने की संभावना आती रहेगी, तो इसको आप ज़रूर अच्छे से याद कर लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा। बाकी आपको हम कराते रहेंगे। और आप लोग ये बता दीजिए किस किस यूनिवर्सिटी से आप लोग विजिट कर रहे हैं, तो वो चीज़ भी आपके सामने आ जाएगी। और ये क्वेश्चन सारी यूनिवर्सिटी, जो भी यूनिवर्सिटी आपकी है, MA English-Literature है आपका, अगर ये सिलेबस है, अ, फोर्टीन टू 17th century का, तो क्वेश्चन और वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा।
अगला क्वेश्चन आपका है discuss the importance of the opening scene of the Paradise Lost. Paradise Lost का जो ओपनिंग सीन सीन है, दृश्य है, वो कितना महत्वपूर्ण है उसके बारे में आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है John Donne's Go and Catch Falling Star. Go and Catch Falling Star ये भी एक पोएम है जॉन डन की है, जो कि द कॉलोनाइजेशन नाम से इसको जाना गया है। इसका सेकंड नाम है आपका Go and Catch Falling Star, ठीक है। तो ये पोएम है, इसको आपको इससे भी क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे आने के लिए, तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो आपको देखना है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका how does Doctor Faustus present in the Renaissance spirit. जो डॉक्टर फेस्टस हैं वो रेनेसा के स्पिरिट यानी कि आत्मा में किस तरीके से एंट्री कर गए, यानी प्रेजेंट हैं, यानी कि वर्तमान में उपस्थित हैं, किस तरीके से उपस्थित हैं, तो ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन आपका है नेक्स्ट है discuss the plot of Shakespeare King Lear tragedy drama. जो प्लॉट है Shakespeare का जो प्ले है King Lear, ये ट्रेजेडी ड्रामा है ये, तो इसके बारे में आपको बताना है और इसका आपको answer देना है। अगला क्वेश्चन इसी में है discuss the major theme of Shakespeare King Lear. जो Shakespeare का जो प्ले है King Lear, इसकी मेजर थीम क्या है, तो मेजर थीम के बारे में बताना है आपके लिए। और अगला क्वेश्चन आपका है discuss the character sketch of Ragen in Shakespeare tragedy play King Lear. जो रेजन है इसका इस King Lear जो प्ले है, ड्रामा है, इसमें क्या रोल है इसका, तो ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन आपका इसी में है discuss the theme of the Way of the World. जो the Way of the World जो प्ले है William कॉन्ग्रीव का, तो इससे जो प्ले जो आपका नाटक है इसकी थीम क्या है, इसकी आपको थीम बतानी है, यानी कि कथावस्तु बतानी है आपकी इस प्ले के बारे में। अगला इसी में आपका है पेपर सेकंड को भी मैंने इसी में कवर कर लिया है, तो इसमें आपको देखना पड़ेगा। फिर भी मैं आपको यूनिट वाइज बता दूँ कि किस चीज़ से हमें क्या पढ़ना है और कितना क्या कुछ आने वाला है। तो इसमें आपकी जो है जो सेकंड पोएम है, पेपर आपका ये टोटल पोएट्री का है, और साथ में आपकी एक यूनिट जो दी हुई है वो आपकी दी हुई है फिक्शन, यानी कि शॉर्ट स्टोरी टाइप में। तो जो यूनिट आपका फर्स्ट है, फर्स्ट में भी आपकी पोएट्री है, सेकंड में भी पोएट्री है, और आपकी जो थर्ड यूनिट है इसमें भी पोएट्री है, और यूनिट फोर है इसमें भी पोएट्री है। यूनिट फाइव में क्या दिया हुआ, फिक्शन दिया हुआ है। फिक्शन भी एक प्रकार की शॉर्ट स्टोरी होती है, ठीक है। तो इस पेपर से लेकर जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं शॉर्ट वाले वो हम देख लेंगे, जो कि एटीन्थ टू ट्वेंटीथ सेंचुरी तक का माना जाता है। तो इसको अब देख लेते हैं। देखिए इसमें जो पोइट्री है वो अलग अलग तरीके की हैं।
कई पोइट हैं इसमें, बहुत कुछ हमें पढ़ने को पढ़ना है इसमें। तो ये पेपर काफ़ी डिफ़िकल्ट भी है और एक्सप्लेनेशन भी आएँगे इससे। तो शॉर्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला शॉर्ट क्वेश्चन आपका है, discuss the meaning of the title of the Alexander Pope's the Rape and the Lock. ठीक है, तो ये आपका जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि अलेक्जेंडर पोप की पोएम है the rape of the lock. ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका है, what is the difference between the two correct two teachers as given in Charles Lamb's the old and the new school master. तो ये मतलब कोई एक क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि क्या अंतर है इसमें। ठीक है, तो इसके बारे में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, थर्ड क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि what has been discussed in Matthew Arnold's book. जो मैथ्यू अर्नाल्ड की जो पोएम है उसके बारे में पूछा है। तो मैथ्यू अर्नाल्ड ने क्या लिखा है, sweetness and light from culture and archery chapter first. तो ये आर्चरी चैप्टर फर्स्ट है यहाँ पर, ठीक है, चैप्टर फर्स्ट है। तो इसके बारे में पूछा है, तो इसके बारे में आप क्या जानते हैं वो आपको बताना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है आपका, discuss the Tetrine Abbey as a nature poem. जो टीट्रेन जो पोएम है अबे, ये नेचर पोएम है, तो ये नेचर पोएम किसने लिखी है। ठीक है, तो नेचर पोएम किसने लिखी ये आपको बताना है। इसमें आपके मैं William वर्ड्सवर्थ भी हैं और आप जॉन कीट भी हैं। और क्वेश्चन आपका दिया P B Shelley as a revolutionary poet. ठीक है, P B Shelley as a revolutionary poet, जो पी बी शैली के बारे में पूछा गया तो इनका क्वेश्चन बनता है। इन्होंने जो पोएम लिखी है पी बी शैली ने, वो है ode to the west wind. ठीक है, तो ode to the west wind ये इनकी पोएम है, काफ़ी अच्छी पोएम है ये। और अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, discuss John Keats and William Wordsworth as a nature poet. जो जॉन कीट हैं और William वर्ड्सवर्थ, ये दोनों ही लोग किस लिए जाने जाते हैं, ये लोग नेचर पोइट के नाम से जाने जाते हैं। तो इनमें से किसी एक के बारे में पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन आपका है सेवेंथ जो दिया हुआ है, वो दिया हुआ है what do you know about the Alfred Lord Tennyson as a lyric poet. जो अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन हैं वो एक लिरिक पोइट हैं, तो उनके बारे में आपको कैसे क्या जानते हैं आप लोग। तो इनकी पोएम दी हुई है ब्रीक ब्रीक, ठीक है, क्या नाम है इनका, ब्रीक ब्रीक ये पोएम है। और एक इसी के साथ में दूसरी पोएम दी हुई है वो है क्रॉसिंग द बार। ठीक है, तो ये दो पोएमें दी हुई हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन आपका है discuss T S Eliot's the best land the Waste Land and the modern epic. T S Eliot जो हैं वो भी काफ़ी चर्चित पोइट हैं और इनके बारे में इन्होंने भी कई पोएमें लिखी हैं, तो इनके बारे में दिया द वेस्ट लैंड, ठीक है, तो इनकी ये पोएम है, तो इसके बारे में पूछा गया है। ये एपिक, एपिक है, एपिक को कहते हैं हम लोग महाकाव्य। ये मैंने कई जो सेमेस्टर आपके पढ़ाए हैं बीए में, तो उनमें भी एपिक आया है, तो उसको महाकाव्य बोला जाता है। महाकाव्य कहते हैं उसमें कोई खंड का नहीं होता है, कोई अध्याय नहीं होता है, एक तरफ से चलता है। जैसे लाटा एग्जाम्पल में लाटा, लाटा पेशिया ले लो, तो वो भी एक एपिक है, महाकाव्य कहलाता है ये। अगला क्वेश्चन आपका है write a character sketch of Vladimir in Samuel's Beckett waiting for the Godot. आगे बढ़ते हैं, सैमुअल बकेट, एक मिनट, यह Samuel Beckett waiting for Godot, ये आपका ड्रामा है, इसमें प्ले है। जो पोएम, जो यूनिट फोर है, यूनिट फोर में आपका ड्रामा है, यानी कि प्ले हैं, और यूनिट फाइव जो है वो फिक्शन में है, यानी कि तीन जो यूनिट है आपकी वो, वो पोएट्री में है, उनमें आपको पोएट्री पढ़नी है, पोएट्री से रिलेटेड क्वेश्चन आएँगे। तो अगला क्वेश्चन आपका है discuss the character sketch of Sophia Western in Tom Jones. Question के answer देने हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। और आगे बढ़ते हैं अब इसी के साथ में। अगला क्वेश्चन आपका है discuss a portrait of the artist as a young man for an example of stream of consciousness. Sorry fiction है, स्टोरी है इनकी ये। क्या नाम है स्टोरी का? Portrait of the artist as a young man, ठीक है, इंटरेस्टिंग काफ़ी कहानी है ये, स्टोरी है, शॉर्ट स्टोरी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका, discuss the character sketch of Kurtz in Joseph Conrad's the Heart of Darkness. तो हार्ट ऑफ डार्कनेस ये भी आपकी जो है शॉर्ट स्टोरी है, इनकी स्टोरी है, तो उसमें आपको जो कर्टज है उसका करेक्टर पूछा गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन दोनों पेपरों के कंप्लीट हो गए और अगले वीडियो में मिलेंगे तो इनके लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन के answer भी आपको बताएँगे। और आप लोग अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। फर्स्ट टाइम विजिट करते हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर देना, जिससे निरंतर अपडेट आपको मिलता रहे। और एप्लीकेशन भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.